ईंट और सीमेंट से सिर्फ दीवारें बना करती हैं, घर बनता है एक परिवार के आने से। सत श्री अकाल दोस्तों, मैं गुरविंदर एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Bass Chak Properties पे। दोस्तों घर लेने जा रहे होते हैं ना, तो घर तो हमें पसंद आ जाता है, बस वो कमरे छोटे छोटे देख के ना हमारा मन पिघल जाता है। तो आज जो मैं घर आपको दिखाने जा रहा हूँ, आपके बजट के बीच में भी रहने वाला, प्लस रूम साइज भी बड़े रहने वाले, पूरी फैमिली के लिए एक इंजॉयबल स्पेस पर रहने वाली है। घर में जगह भी खुली है, इरादे भी खुले रहने और आपके लिए भी। तो सेक्टर 125 मोहाली के अंदर आपको आज का घर रहने वाला है और एक ऐसी लोकेशन है जो चंडीगढ़ के भी पास है। साथ ही यहाँ पे आपको चलते फिरते ही आपको मंदिर, गुरुद्वारा साहब, इसके अलावा मार्केट हो या स्कूल्स हो, ये सारी चीज़ें आपके मिलने वाली हैं। तो बाकी बातें हम चलते चलते करेंगे, सीधा चलते घर पे, घर को देखते भी हैं, मज़े भी लेते हैं और बाकी बातें भी करते हैं। सो दोस्तों पहुंच चुके हैं आपके घर के सामने। स्टेयरकेस बिल्कुल काफ़ी वाइड यहाँ पर आपको मिलने वाला घर के साथ ही, और एक फ्लोर पे दो घर रहेंगे, ऊपर नीचे आपको मिलने वाला, और ठीक यहाँ पे अपना घर जो अभी हम देखने वाले हैं या फिर आपका अपना होने वाला है। तो मेन एंट्रेंस वाकई बड़ी अट्रैक्टिव है, क्योंकि यहाँ पर दरवाज़ा भी आपको मिलेगा, साइड पे एक विंडो भी मिल जाएगी, प्लस ऊपर छोटा सा रोशनदान भी आपको मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ों के साथ ना जो एंट्रेंस है वो बहुत अच्छी मिल जाती है यहाँ पर। और एक चीज़ मैं कहूँगा कि आजकल ना एक ट्रेंड है वो ख़त्म हो गया ये ऊपर रोशनदान का, लेकिन स्टिल अगर देखा जाए प्रैक्टिकली ये चीज़ बहुत अच्छी होती है। सामने से लाइट जो होती है वो बहुत अच्छी आ जाती है आपके पास, बिना दरवाज़ा खोले या बिना खिड़कियों के। तो ओपन करते हैं और देखते हैं अंदर की तरफ भी। सो, अंदर आते हैं तो आपको ना यहाँ पे फीलिंग बड़ी खुली डुली आने वाली है, क्योंकि जो घर अभी हम देख रहे हैं ये आपका 256 स्क्वायर यार्ड के अंदर बना हुआ है। और जिस अभी हम ड्राइंग एरिया के अंदर अभी पहुँचे हैं, आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा आपका जो है सोफ़ा सेट यहाँ पर लगाया। स्टिल आपको जो जगह यहाँ पर घूमने फिरने के लिए बहुत अच्छी मिलने वाली है। चौदह बाई चौदह की आपको जगह मिल जाती है। तो चौदह बाई चौदह जगह जब आपको मिलती है तो इसका मतलब ये है कि आपके जो बाकी रूम्स हैं ना वो भी ऐसे खुले डुले आपको मिलने वाले हैं। सो सोफ़ा सेट पूरा खुला डुला यहाँ पर लगाया है। बैक साइड पे आपको एक प्यारा सा वॉलपेपर यहाँ पे नज़र आएगा, जो कि अपने आप में इसकी जो लुक है उसको और बढ़ा देता है। और प्लस इसके बाद सीलिंग की तरफ हम देखते हैं तो सीलिंग और बड़ी नज़र आती है। एक तो लुक्स वैसे बड़ी अच्छी लगेंगी जब आपके पास सारी चीज़ें खुली खुली होंगी, देखने के लिए आपको जो है नज़रें हर तरफ घूमती हैं पूरे मज़ेदार खुले तरीके से। और जहाँ पे आपका सोफ़ा उसके बिल्कुल ठीक सामने आपके जो गेस्ट हैं उनके लिए टीवी पैनल हमने यहाँ पे लगा दिया है, टीवी आप यहाँ पे लगा सकते हो। विंडोज़ आपको हर जगह मिलने वाली है, हर तरफ से ये रोशनी पूरी आने वाली है, घर के आगे से भी और पीछे से भी बड़ी बड़ी बालकनीज आपको यहाँ पर मिल जाती हैं, जो कि काफ़ी खुली डुली आपको यहाँ पर मिलती हैं। तो वापस अंदर की तरफ और ड्राइंग के साथ ही हम पहुँचते हैं अपने डाइनिंग एरिया में, क्योंकि यहाँ डाइनिंग आपको खुला भी मिलेगा और काफ़ी बड़ा भी मिलेगा। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो काफ़ी अच्छा खासा है। डाइनिंग टेबल तो आपका एक तरफ रह गया, मैं उसके आसपास भी इधर घूमूँ तो बेझिझक अगर थोड़ा बहुत सामान रखना चाहते हैं हम यहाँ पर, लगता है कि हमें क्रॉकरी वाला सेट पूरा ऊपर तक रखना है, अलमीरा रखनी है, कोई टेबल रखना है, कुछ और रखना है, तो उसके लिए जगह आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी मिलेगी। सोलह बाई सोलह की जगह आपको यहाँ पर पूरी मिल जाती है। और सोलह बाई सोलह में ना डाइनिंग टेबल हमने तो यार चलो ठीक है नॉर्मल यहाँ पर रखा, जो अपने घरों में ही रखा होता है, जो लग्जरी वाले सुपर लग्जरी होते हैं, कुशन वाली सीट्स होती हैं हैवी सा, वो भी रखना हो तो बहुत आराम से आपको आने वाला है। इसके अलावा सीलिंग भी आपको काफ़ी बड़ी और काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो फीलिंग हमें बहुत अच्छी आने वाली है, जगह खुली है आपकी। और एक चीज़ और, जो आपका घर है ये बिल्कुल सेक्टर 125 मोहाली के अंदर है, जो चंडीगढ़ के बेहद पास है। महज यहाँ से चंडीगढ़ का डिस्टेंस 10 मिनट का रहने वाला है। इसके अलावा IT park Mohali भी 10 मिनट का है। सो कोई चीज़ दूर नहीं है, हॉस्पिटल्स आसपास है, स्कूल्स आसपास है, मार्केट आसपास है, तो कहीं पे भी जाना हो तो बेफिक्र होकर कहीं पे भी आराम से आप निकल सकते हैं। तो ठीक डाइनिंग के सामने आपको मिल जाएगी आपकी किचन। 12 फीट की किचन है, लंबी भी है, यू शेप में भी है और काफ़ी खूबसूरत है। वर्किंग ट्रायंगल आपका यहाँ पे पूरा प्रॉपर बनता है। ठीक इस तरफ आपको जो है बड़े से बड़ा फ्रिज जैसा मर्जी आप रखें, बहुत आराम से आने वाला है। उसके बाद टोन आपको ड्यूल मिलने वाले हैं, ऊपर लाइट शेड है, नीचे डार्क शेड है, बीच में क्रीमिश लुक के साथ आपको जो है टाइल मिलेगी, जो कि टेक्सचर आपको सेल्फ में मिलने वाला है। तो एक अच्छा लुक आपको मिल जाता है। ड्रॉर्स आपके देख सकते हैं काफ़ी बड़े बड़े हैं, कैबिनेट्स आपके पास काफ़ी बड़े हैं, लेमिनेशन अंदर से भी आपको मिलने वाली है, चाहे वो नीचे हो या ऊपर हो। ग्लॉसी लुक रहने वाली है यहाँ पे। और ठीक इस तरफ आपके पास जो है ड्रॉर्स भी काफ़ी अच्छे सॉफ्ट क्लोजर्स के साथ आपको मिलने वाले हैं। तो किचन में ये चीज़ काफ़ी अच्छी है कि आपके बड़ी बड़ी स्पेस जो है वो काफ़ी है। हमारी पेंट वाली बाल्टी है वो भी अभी यहाँ पे पड़ी है, छोटा छोटा काम भी रहता है घर के अंदर, वो कंप्लीशन होने वाली है। और बड़ी खास चीज़ एक ये कि आपको किचन जो है कंप्लीट मिलती है आपके इस हॉब के साथ प्लस इस चिमनी के साथ। तो ये दो चीज़ें जब आपको मिल जाती हैं तो आपकी जो किचन है वो तकरीबन एक तरह से कंप्लीट हो जाती है। हाँ, बाकी माइक्रोवेव है या फिर आपका फ्रिज है वो आप अपना रखने वाले हैं। सामने की तरफ विंडो आ जाएगी, ठीक इसके साथ डबल सिंक आ जाएगा। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा इस तरफ आता हूँ वापस अपने डाइनिंग एरिया की तरफ। तो डाइनिंग एरिया में जहाँ पे आपका जगह खाली है वहीं पे हमारे पास एक जो है वॉशरूम आपको यहाँ पर मिल जाएगा कॉमन, जो आपके गेस्ट के हिसाब से यहाँ पर रखा हुआ है। और ठीक इस वॉशरूम से थोड़ा सा बाहर आएंगे तो आपको यहाँ पर अपने घर का फर्स्ट बेडरूम मिल जाएगा। तो बेडरूम आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हो काफ़ी खुला डुला है। तो 14 फीट की स्पेस हमारे पास यहाँ पर है, जिसमें किंग साइज़ का बेड रखा है। उसके बाद अगर आपको लगता है कि हमने कोई टेबल है, चेयर है, कुछ भी रखना चाहते हो, बेफिक्र होकर आप रख सकते हो। सीलिंग डिज़ाइन बहुत प्यारा सा आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप देखेंगे कॉर्नर्स पे आपको लैंप मिलने वाले हैं, बीच में एक अलग डिज़ाइन मिल जाएगा। साइड्स पे जो आप अंदर की तरफ देखेंगे थीम लैंप आपको मिलेंगे और एक अच्छा जो लुक होती है वो रूम की पूरी मिल जाती है। प्लस यहाँ पे जो वार्डरोब आपकी वो इनबिल्ट आपको रहने वाली है, सो that आपके रूम की जो स्पेस है वो बिल्कुल ख़राब ना हो और आपके पास जो जगह वो आप पूरी प्रॉपर यूज़ यहाँ पर कर सकें। काफ़ी बड़ी वार्डरोब है क्योंकि स्पेस जो है रूम्स की वो काफ़ी अच्छी खासी आपको मिलती है। ठीक इसके साथ एक बड़ी विंडो, और यहाँ भी देखेंगे विंडो के साथ आपको रोशनदान मिलेगा, जाली वाली मिल जाएगी। और इसके साथ ही अपना आ जाता है हमारी बालकनी जो कि काफ़ी बड़ी है।
तो वापस यहाँ से आते हैं बाहर की तरफ, अपने डाइनिंग एरिया की तरफ ही। और डाइनिंग एरिया आपके पूरे घर के साथ वेल कनेक्टेड है और हर रूम इसके साथ बहुत अच्छा कनेक्टेड रहता है। और दूसरी तरफ यहाँ पर आया था आपके घर का सेकंड बेडरूम। स्टाइल वैसा रहेगा, बस एक फुट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अपने पास यहाँ पे पंद्रह फीट की जगह आपको मिल जाएगी। विंडो अगेन आपके पास वैसी रहने वाली है रोशनदान के साथ, और बाहर आपको अगेन बालकनी का मज़ा मिल जाएगा। और ठीक इस तरफ जो है आपके बड़ी बड़ी वार्डरोब मिल जाएंगे जो कि सीलिंग की हाइट तक रहेंगी। और ठीक इसके साथ एक छोटा सा पैसेज है और ये पैसेज आपको ले जाता है एक तरफ अंदर की तरफ वार्डरोब रहेगी, इस तरफ आपके पास जो है पूरा बड़ा सा ड्रेसिंग जिसके साथ अगेन स्टोरेज बड़ी अच्छी मिल जाती है आपको। मतलब कि स्टोरेज की तो कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। और यहाँ पे अपना वॉशरूम है, थोड़ा बहुत काम अभी चल रहा है तो सामान आपको अभी यहाँ पर लगेगा, हम सारी चीज़ों को चेक करके दोबारा फिर देते हैं। तो वापस यहाँ से बाहर की तरफ आते हैं। और मैं एक गुजारिश आप सबसे करना चाहूँगा कि अगर आप नए हैं चैनल पर या फिर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ ही आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारा और आपका रिश्ता यूँ बना रहे। और प्लस आप हमें फॉलो कर सकते हैं Instagram पर, फेसबुक पर या फिर Snapchat पर सेम Bass Chak property के नाम से। तो ये रहा आपका गेस्ट बेडरूम या फिर अपने घर का थर्ड बेडरूम जो कि काफ़ी बड़ा है और वाकई ये बड़ा है क्योंकि वहाँ से यहाँ तक की जो स्पेस है वो आपको 16 फीट की मिल जाती है। 14, 15, 16 काफ़ी अच्छे साइजेस हैं बेडरूम्स के। बड़े बड़े बेड्स आप यहाँ पर रखें, ईजिली एक फ्लोर आपका पूरा आ जाता है और एक शाही जो फीलिंग होती रहने वाली वो पूरी मिल जाती है। और आपका घर जो है वो आने वाली 200 फुट रोड के ऊपर है। 200 फुट रोड तो वैसे बन चुकी है, लेकिन हाँ वहाँ पे रिपेयरिंग वाला काम है अभी या फिर वो कंप्लीशन उसकी अभी बाकी है। सो जिस दिन वो कंप्लीशन हो जाती है तो आपकी जो है कनेक्टिविटी डायरेक्ट यहाँ से चंडीगढ़ और सेकंड आपकी जो है रियातन बारा हॉस्पिटल से आपकी सीधी डायरेक्ट कनेक्टिविटी रहेगी जो कि जम्मू हाईवे के साथ मिलता है। तो जिस वक्त ये कनेक्टिविटीज़ हो जाती है तो जो आज के प्राइसेस हैं वो उस वक्त के प्राइसेस में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। इसी को कहते हैं कि रियल स्टेट की एप्रिसिएशन या फिर सही टाइम पे हमने एक घर लिया था या हमने एक प्रॉपर्टी ली थी और आज उसका रेट कहाँ से कहाँ आ गया, ये सिर्फ इसी चीज़ का फ़र्क होता है। तो अपने पास यहाँ भी ना पूरी लाइट आपको आगे से आने वाली है क्योंकि अपने पास बड़ी सी यहाँ पे विंडो है और विंडो के साथ आपके पास एक प्यारी सी बालकनी। तो वापस इसी बेडरूम के अंदर आते हैं। इस बेडरूम में हमने बेड को देखा, जगह देखी, एक तरफ हमने टीवी पैनल है और यहाँ पे आपकी स्टोरेज है और प्लस इसके साथ आपका वॉशरूम जो यहाँ पर अटैच रहने वाला है। तो सिंपली चीज़ें हम नहीं कहेंगे कि यहाँ पूरी मिलती है, लेकिन एक घर जो होता है कंप्लीट हमें वो मिल जाता है खुले डुले माहौल में रहने के लिए, अपनी फैमिली के लिए एक अपना घर जिसे कहते हैं एग्जैक्टली वैसी चीज़ हमें मिल जाती है। और इनके साथ लेते हैं सेकंड फ्लोर तो आपको रूफ राइट्स यहाँ पर साथ में मिलते हैं। सो Video कैसी लगी दोस्तों ज़रूर बताएं। घर के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे नंबर पे आप कभी भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर इस घर को आने के लिए, देखने के लिए आना चाहते हैं तब भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो दोस्तों फिर मिलेंगे ऐसी एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त लूँगा। आपका दोस्त गुरविंदर, सत श्री अकाल।